आज के युग में महिलाएं पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रही हैं और देश और समाज के उत्थान में अपना योगदान दे रही हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए सभी एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक charchit mahilaye 2021, इससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आईटीबीपी के इतिहास में पहली बार दो महिलाएं कॉम्बैट अधिकारियों को शामिल किया गया है, इनका नाम क्या है? सही आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त ए और बी, प्रकृति और दीक्षा। प्रकृति और दीक्षा दो लड़ाकू महिला अधिकारियों को शामिल किया गया है आईटीबीपी, ये इनका नाम है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है आईटीबीपी की। आईटीबीपी का फुल फॉर्म होता है Indo Tibetan border police, Hindi में बोलते हैं भारत तिब्बत सीमा पुलिस। स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। आईटीबीपी का मुख्यालय है नई दिल्ली में। डायरेक्टर जनरल का नाम है एस एस देशवाल और मोटो है आईटीबीपी का शौर्य, दृढ़ता और कर्मनिष्ठा, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक में दो पदक जीतने वाली पहली खिलाड़ी, पहली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? सही आंसर है इसका option A PV Sindhu. PV Sindhu जो है ये ओलंपिक में दो पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि टोक्यो ओलंपिक में टोक्यो ओलंपिक में पीवी संधू ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि जो टोक्यो ओलंपिक है 2020 वाला, जो कि 2021 में हुआ है जापान की राजधानी टोक्यो में, इसमें भारत ने कुल मिला के सात मेडल जीते हैं। तो ये सात खिलाड़ी के नाम मैं आपको बता देता हूँ। जो पहला पदक है वो मीराबाई चानू ने जीता है, वेट लिफ्टिंग की खिलाड़ी हैं, रजत पदक जीता है। दूसरा पदक पीवी संधू ने जीता है, बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं, कांस्य पदक जीता है। तीसरा पदक लवलीन बोरगोहेन ने जीता है, महिला मुक्केबाज खिलाड़ी हैं, कांस्य पदक जीता है। चौथा पदक भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता है। पांचवा पदक रवि कुमार दहिया ने, रेसलर हैं ये, रजत पदक जीता है। छठा पदक बजरंग पुनिया ने जीता है और इन्होंने ये कांस्य पदक जीता है। वहीं अगर हम बात करें सातवें पदक की, नीरज चोपड़ा ने जीता है और इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन बी रेखा शर्मा। रेखा शर्मा जो है ये राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष बनी हैं। और फ्रेंड्स, एनसीडब्ल्यू का इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन। अगला क्वेश्चन, टोक्यो ओलंपिक में किस भारतीय महिला वेटलिफ्टर ने रजत पदक जीता है?
सही आंसर है ऑप्शन ए मीराबाई चानू ने सिल्वर मेडल जीता है टोक्यो ओलंपिक 2020 में। और फ्रेंड्स मीराबाई चानू जो हैं ये मणिपुर राज्य की रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, US agency for international development ने किस भारतीय मूल की महिला को अपना मिशन निर्देशक नियुक्त किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी वीना रेड्डी। वीना रेड्डी को मिशन निर्देशक नियुक्त किया है US agency for international development ने। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण, जिसे कि हम जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बोलते हैं, की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन सी धृति बनर्जी। धृति बनर्जी को भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की पहली महिला निदेशक नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण विभाग पर्यावरण और वन मंत्रालय का एक अधीन अधीनस्थ संगठन है। इसकी स्थापना 1916 में हुई थी और इसका मुख्यालय है कोलकाता में। अगला क्वेश्चन, मरियाना ट्रेंच तक पहुंचने वाली प्रथम महिला कौन है? सही आंसर है इसका option C Kathryn Sullivan. Kathryn Sullivan जो है ये मरियाना ट्रेंच तक पहुंचने वाली प्रथम महिला हैं। मरियाना गर्त विश्व का एक प्रमुख और बहुत ही गहरा महासागरीय गर्त है। यह पश्चिमी प्रशांत महासागर में मरियाना द्वीप समूह से 200 किलोमीटर पूर्व में स्थित है। अगला क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी मिताली राज। मिताली राज जो है ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है। आपको ये पता होना चाहिए, भारत में जो क्रिकेट मैच होता है उसे बीसीसीआई रेगुलेट करता है, तो बीसीसीआई के बारे में जान लेते हैं। Board of control for cricket in India full form होता है। 1928 में स्थापना हुई थी। मुख्यालय मुंबई में है। अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली बीसीसीआई के। अगला क्वेश्चन, पंजाब की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी विनी महाजन पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है। बात पंजाब की हुई है, पंजाब की स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई थी। राजधानी है चंडीगढ़। गवर्नर हैं विजेंद्र पाल सिंह बदनौर, मुख्यमंत्री हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह और मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा। ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए गुड न्यूज़ लेकर आया हूँ कि अगर आपने डेली करंट अफेयर पढ़ना है उसके लिए हमारा अलग से चैनल है, वहाँ पे हम डेली करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं। ठीक है, current affairs by Ravi channel का नाम है, current affairs by RAVI. इस यूट्यूब चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वैसे मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, डिटेल में पढ़ाया जाता है, डिटेल में फ्री पीडीएफ हर दिन दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, अटलांटिक महासागर पार करने वाली प्रथम महिला कौन बनी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी जैंकू सोमा। जैंकू सोमा अटलांटिक महासागर पार करने वाली प्रथम महिला बनी है।
आईसीसी मैच रेफरी पैनल में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? सही आंसर इसका option B GS Lakshmi ICC match referee panel में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। आईसीसी की बात कर लेते हैं, विश्व में सभी क्रिकेट मैच को आईसीसी रेगुलेट करता है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद फुल फॉर्म होता है। 15 जून 1909 को स्थापना हुई थी। दुबई संयुक्त अरब अमीरात में मुख्यालय है। ग्रेग बार्कले अध्यक्ष हैं आईसीसी के। अगला क्वेश्चन है हमारा, केरल की प्रथम महिला डीजीपी कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए श्री रेखा केरल की पहली महिला डीजीपी बनी है। बात केरल की हुई है, तिरुवनंतपुरम राजधानी है। मुख्यमंत्री हैं पिनराई विजयन, आरिफ मोहम्मद खान गवर्नर हैं और मुख्य न्यायाधीश हैं एस मणिकुमार। अगला क्वेश्चन, भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला पायलट कौन बनी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए भावना कांत भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला पायलट बनी है। भारतीय वायुसेना की बात हुई है, मुख्यालय है नई दिल्ली में। वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है और अध्यक्ष का नाम है air chief marshal R K S Bhadauria. और मैंने आपको क्या बताया, भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला पायलट बनी है भावना कांत। अगला क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। गणतंत्र दिवस पर परेड एडजुटेंट की भूमिका निभाने वाली प्रथम महिला सेना अधिकारी कौन बनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी तानिया शेरगिल गणतंत्र दिवस परेड पर एडजुटेंट की भूमिका निभाने वाली प्रथम महिला सेना अधिकारी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एलन पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला कौन बनी है? सही आंसर है option A Karen Uhlenhack. Karen Uhlenhack Allen पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला बनी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है। राफेल उड़ाने वाली भारत की प्रथम महिला पायलट कौन बनी है? सही आंसर है इसका option A Shivangi Singh Rafale उड़ाने वाली भारत की प्रथम महिला पायलट बनी है। अगला क्वेश्चन, अंटार्कटिका की पर्वत चोटी फतेह करने वाली विश्व की पहली विकलांग महिला कौन बनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए अरुणिमा सिन्हा अंटार्कटिका की पर्वत चोटी फतेह करने वाली विश्व की पहली विकलांग महिला बन गई है। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, World Games athlete of the year का खिताब जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? सही आंसर है option A Rani Rampal World Games athlete of the year का खिताब जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंडियन कोस्ट गार्ड की पहली महिला डीआईजी कौन बनी है? सही आंसर इसका option B Nupur Nupur Kulshreshtha Indian coast guard की पहली महिला डीआईजी बनी है। बात यहाँ पे इंडियन कोस्ट गार्ड की हुई है, जिसे कि हम भारतीय तटरक्षक बल भी बोलते हैं। स्थापना हुई थी 18 अगस्त 1978 को, लेकिन हर साल हम 1 फरवरी को भारतीय तटरक्षक बल दिवस मनाते हैं। मुख्यालय है नई दिल्ली में, अध्यक्ष हैं कृष्ण स्वामी नटराजन। मैं जितनी भी साथ साथ में आपको मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, सब अपने आप में क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछे जाते हैं।
भारतीय नौसेना की प्रथम महिला पायलट कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए शिवांगी। शिवांगी भारतीय नौसेना की प्रथम महिला पायलट बनी है। भारतीय नौसेना की बात हुई है, नई दिल्ली में मुख्यालय है। नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है और नौसेना के अध्यक्ष हैं एडमिरल करमवीर सिंह, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, किस महिला खिलाड़ी को विजडन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है option A Beth Mooney. Beth Mooney को विजडन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। भारतीय सेना की प्रथम महिला जज कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए ज्योति शर्मा भारतीय सेना की प्रथम महिला जज बनी है। अगला क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए नीलम साहनी आंध्र प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य सचिव बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, NCAER की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन डी पूनम गुप्ता NCAER की पहली महिला महानिदेशक बनी है। बात यहाँ पे NCAER की हुई है, National Council of Applied Economic Research full form होता है, मुख्यालय है नई दिल्ली में, 1956 में स्थापना हुई थी, महानिदेशक है शेखर शाह, ये आपने याद रखना है। और 1 जुलाई से पूनम गुप्ता बन गए हैं। अलग अगला क्वेश्चन है, संयुक्त अरब अमीरात की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? सही आंसर है option A Nora Al Matoshri. Nora Al Matoshri UAE की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी है, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट कर्नल अधिकारी बनने वाली प्रथम महिला कौन बनी है? सही आंसर है इसका option A Pong Doming. Pong Doming भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट कर्नल अधिकारी बनने वाली प्रथम महिला बन गई है। फ्रेंड्स, हमेशा मेरी कोशिश ये रहती है कि अगर आपके लिए मैं कोई भी वीडियो लेकर आऊँ, कंप्लीट लेकर आऊँ, ताकि फ्रेंड्स आपको किसी और सोर्सेज पे डिपेंडेंट रहने की ज़रूरत ना पड़े। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कम से कम अपने दस फ्रेंड के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। और आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपके लिए वो वीडियो लेकर आऊँगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, तिरानवे ऑस्कर पुरस्कार 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला है? सही आंसर है ऑप्शन ए कलो झाओ। कलो झाओ को तिरानवे ऑस्कर पुरस्कार 2021 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला है। अगला क्वेश्चन, एम्बुलेंस चलाने वाली भारत की प्रथम महिला ड्राइवर कौन बनी है? सही आंसर है option A M Veer Lakshmi ambulance चलाने वाली भारत की प्रथम महिला ड्राइवर बनी है। डोप प्रतिबंध पाने वाली प्रथम महिला क्रिकेटर कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन बी अंशुला राव जो हैं ये डोप प्रतिबंध पाने वाली प्रथम महिला क्रिकेटर बनी हैं। अगला क्वेश्चन है, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की प्रथम महिला महानिदेशक कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए उषा पाढ़े नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की प्रथम महिला महानिदेशक बनी हैं।
अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ के उप, की उपाध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? सही आंसर है option C doctor Vinaya Sethi. Doctor Vinaya Sethi जो है ये अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ की उपाध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। Next question, Tamil Nadu cricket association की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर इसका option B Shalini Verma Tamil Nadu cricket association की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ में नियुक्त होने वाली पहली अरुणाचली महिला कोच कौन बनी है? सही आंसर इसका option C doctor Tadang Minu अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ AIBA में नियुक्त होने वाली पहली अरुणाचली महिला कोच बनी है। भारतीय वायुसेना में जम्मू कश्मीर की प्रथम महिला फाइटर पायलट कौन बनी है? सही आंसर इसका option A Mavya Sudan. Mavya Sudan Jammu Kashmir की प्रथम महिला फाइटर पायलट बनी है भारतीय वायुसेना में, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आपने ये सभी क्वेश्चन बाद में पढ़ने हैं तो मेरे वेबसाइट पे जाके आप पढ़ सकते हो, मतलब आप कह सकते हो एक तरह का आपको रिटर्न नोट्स मिलता है या पीडीएफ मिलता है। हमारा जो वेबसाइट है उसका नाम है Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com. ठीक है friends, Ravi study I Q G K dot com ये मेरा वेबसाइट है कि गूगल क्रोम पे या किसी भी इंटरनेट ब्राउजर पे जाके आप इसको सर्च कर सकते हो। ओलंपिक में भाग लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर कौन बनी है? सही आंसर है option C Laurel Hubbard. Laurel Hubbard Olympic में भाग लेने वाली पहली महिला ट्रांसजेंडर बनी है। अगला क्वेश्चन, मिस मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए एड्रिया मेजा ने मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब जीता है। हाल ही में दो अर्धशतक लगाने वाली सबसे कम उम्र की प्रथम महिला खिलाड़ी कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए शेफाली वर्मा दो अर्धशतक लगाने वाली सबसे कम उम्र की प्रथम महिला खिलाड़ी बनी है। भारत की प्रथम भारत की प्रथम महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर कौन बनी है? सही आंसर है option C Ashrita V Olety. Ashrita V Olety जो है ये भारत की प्रथम महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर बनी है। ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य की रेशमा मरियम रॉय सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष बन गई हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन सी केरल। केरल राज्य की जो रेशमा मरियम रॉय है ये सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष बनी है। अगला क्वेश्चन, हिमा कोहली को किस राज्य की हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए तेलंगाना। तेलंगाना राज्य के, के हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है हिमा कोहली।
भारत की सबसे युवा महिला पायलट कौन बन गई है? सही आंसर है ऑप्शन बी आयशा अजीज। आयशा अजीज भारत की सबसे युवा महिला पायलट बन गई हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय एथलीट हिमा दास को किस राज्य में पुलिस उप अधीक्षक यानी कि डीएसपी के रूप में नियुक्त किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी असम। असम राज्य का डीएसपी बनाया गया है भारतीय एथलीट हिमा दास को। अगला क्वेश्चन, नाव के जरिए अटलांटिक महासागर पार करने वाली दुनिया की सबसे युवा महिला कौन बनी है? सही आंसर इसका option C Jasmine Harrison. Jasmine Harrison नाव के जरिए अटलांटिक महासागर पार करने वाली दुनिया की सबसे युवा महिला बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तसांग हिन हंग माउंट एवरेस्ट की सबसे ऊंची चढ़ाई करने वाली दुनिया की पहली महिला बनी है, ये किस देश की हैं? तो सही आंसर है इसका option C Hong Kong. Hong Kong की है Tsang Yin Hung. Next question है हमारा, माउंट अन्नपूर्णा चोटी पर पहुंचने वाली भारत की पहली महिला कौन बन गई है? सही आंसर इसका option C Priyanka Mohite. Priyanka Mohite Mount Annapurna चोटी पर पहुंचने वाली भारत की पहली महिला बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामिया सुलुहू हसन किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन बी तंजानिया। तंजानिया देश की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई है सामिया सुलुहू, ये आपने याद रखना है। अगला question, broadcasting content complaints council BCCC की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर है option C Geeta Mittal broadcasting content complaints council की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। अगला क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, सेल की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर इसका option C Soma Mandal SAIL की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। सेल का फुल फॉर्म देख लेते हैं, steel authority of India limited full form होता है, भारतीय इस्पात प्राधिकरण हिंदी में फुल फॉर्म होता है। 19 जनवरी 1954 को स्थापना हुई थी, मुख्यालय है नई दिल्ली में और अध्यक्ष मैंने आपको बताया सोमा मंडल। अगला क्वेश्चन, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के छात्र संघ की अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? सही आंसर है option A Rashmi Bhatt Oxford विश्वविद्यालय के छात्र संघ की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला भारतीय बन गई है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में जारी महिलाओं की आईसीसी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रही हैं? सही आंसर इसका option A Shafali Verma ICC T twenty international ranking में शीर्ष पर रही हैं। अगला क्वेश्चन, पुरुष टेस्ट मैच में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर कौन बनी है? सही आंसर है option B Claire Polosak. Claire Polosak पुरुष टेस्ट मैच में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर बन गई है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन दक्षिण अमेरिका के सबसे ऊंचे पर्वत माउंट अकोंगुआ पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की लड़की बन गई है? सही आंसर है ऑप्शन बी काम्या कार्तिकेयन दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंचे पर्वत माउंट अकोंगुआ पर चढ़ने वाली विश्व चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की लड़की बन गई है।
मीनाक्षी वर्मा को किस राज्य में एक दिन के लिए गृह मंत्री बनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। मीनाक्षी वर्मा को मध्य प्रदेश का एक दिन का गृह मंत्री बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ग्रैमी अवार्ड 2021 में बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड किसे दिया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए बियॉन्से। बियॉन्से को ग्रैमी अवार्ड 2021 में बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड दिया गया है, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मिस इंडिया 2020 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन सही आंसर है ऑप्शन ए मानसा वाराणसी को मिस इंडिया 2020 का खिताब दिया गया है। नैसकॉम की पहली महिला चेयरपर्सन कौन बनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए रेखा मेनन को नैसकॉम रेखा मेनन नैसकॉम की पहली महिला चेयरपर्सन बनी है। अगला क्वेश्चन, चमेली देवी पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए नीति नीतू सिंह को चमेली देवी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, लगातार तीसरी बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बन गई है? आंसर है ऑप्शन बी निर्मला सीतारमन लगातार तीसरी बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री बनी हैं। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी नागो नागोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी नागोजी ओंकोजी इवेला विश्व व्यापार संगठन की पहली महिला महानिदेशक बनी हैं। अगला क्वेश्चन, 2021 में महाराष्ट्र सरकार ने किसे महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2020 से सम्मानित करने का निर्णय लिया है? सही आंसर है ऑप्शन बी आशा भोसले को 2021 में महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2020 से सम्मानित करने का निर्णय लिया है। नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 किसे मिला है? सही आंसर है option C Rumana Sinha Sehgal. Rumana Sinha Sehgal को नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये इकसठ क्वेश्चन करवाए चर्चित महिलाओं से रिलेटेड। हर एग्जाम के लिए फ्रेंड्स ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और जल्दी फ्रेंड्स हमारी बुक भी लॉन्च होने वाली है जीके की। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, जो रवि जीके के नाम से ये बुक होगी हर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। जल्दी फ्रेंड्स मैं इस बुक को लॉन्च करवा दूंगा, अभी काम चल रहा है इस बुक के ऊपर। और फ्रेंड्स हमारा ना करंट अफेयर का चैनल है अलग से, जिसका नाम है current affairs by RAVI, इसको आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, current affairs by RAVI. और फ्रेंड्स हमारा एक क्विज़ का भी चैनल है जिसका नाम है RAVI GK quiz, RAVI GK quiz, इसको भी आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.